Hello dear student, welcome to SWAMI VIVEKANANDA TECHNO TUTORIAL. Myself doctor Rahul Kumar. So बच्चों, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक में आप लोगों को पढ़ाने जा रहा हूँ। ये Class-12th Physics first chapter हम लोग की चल रही है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, electric charges and field. So बच्चों, इससे पहले यदि आप लोग पहले लेक्चर्स को मेरे नहीं देखे हो तो ज़रूर से पहले लेक्चर्स को जाओ, मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करो और उसके बाद सारे लेक्चर्स को वन बाय वन करके देखो, क्योंकि जब तक पहले लेक्चर्स को नहीं देखोगे तब तक क्लासेस समझ में नहीं आएगी। तो इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि सारे लेक्चर को वन बाय वन करके देखो। तो बच्चों, अभी जो टॉपिक है, जैसे बात करेंगे हम लोग, जैसे कि सपोज that Coulomb's law के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। सो कूलम्स लॉ का वेक्टर फॉर्म को भी पढ़ा। सो बच्चों, कूलम्स लॉ में हम लोग सिंपली क्या जानते हैं कि कोई भी दो चार्ज पार्टिकल है, suppose that Q one and Q two है, तो उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्सन हो रही है। लेकिन यदि सपोज that मान के चलो कि नंबर ऑफ चार्जेज है, मतलब बहुत ज्यादा charge particle, 1 2 3 4 N number of charges, N number of charges, तो बात आती है कि अब जो उस समय हम लोग जो फोर्स को निकालेंगे, कोई भी एक इंडिविजुअल चार्ज में, मतलब दूसरे सारे चार्ज के कारण जो उस चार्ज में जो फोर्स लगेगी, तो उसको हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, उस रिजल्टेंट फोर्स को कैसे निकालेंगे। तो ये सब सारे क्वेश्चंस का जवाब अभी मैं आप लोग को तुरंत क्लियर कर रहा हूं। तो बच्चों, जो हम लोग नंबर ऑफ चार्जेस जब हम लोगों का होगा और कोई एक इंडिविजुअल चार्ज में उस नंबर ऑफ चार्जेस के कारण उस पे जो फोर्स लगेगा उसको हम लोग निकालते हैं सिंपल सा मेथड से, जिसको कहते हैं Superposition principle. Superposition principle. तो बच्चों, मैं आपको समझाता हूं ये Superposition प्रिंसिपल होता क्या है। तो बच्चों, स्टेटमेंट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। स्टेटमेंट जैसा कि मैंने कहा, so principle of superposition simple क्या है कि it states that when a number of charges, number of charges मतलब बहुत सारा चार्जेस आर इंटरैक्टिंग, आपस में जब इंटरेक्शन हो रहा है, the total force on a given charge is the vector sum of, या वेक्टर एडिशन सम जो भी बोल सकते हो, of the individual forces exerted on the given charges by all other charges. मतलब सपोज that देखो कि मैं एक एग्जांपल यहां पर ले रहा हूं, देख सकते हो यहां पर कि देख रहे हो कि क्या है, ये Q1 charge है, देख रहे हो यहाँ पर क्या है, ये Q1 charge है, एक चार्ज मान लेते हैं। अब इसके सामने में Q2 है, Q3 है, इस तरह से डॉट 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 बहुत सारे n नंबर ऑफ चार्जेस है। अब मैं तुम लोगों को बताऊंगा कि ये Q1 में, ये Q1 में जो Q2, Q3 and Qn के कारण जो फोर्स लग रहा है, फोर्स लग रहा है, यहाँ पर हम लोग पॉजिटिव चार्ज ले रहे हैं, तो जाहिर सा बात है ये भी पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, तो रिपल्सिव फोर्स। सो Q1 जो चार्ज है उसमें Q2, Q3 और Q1 के कारण जो फोर्स होगा, जो इंडिविजुअल रिजल्टेंट फोर्स, उस रिजल्टेंट फोर्स को देखो हम लोग सुपरपोजिशन थ्योरम से नॉर्मली और सिंपली निकालेंगे। तो देख सकते हो बच्चों, तो यहां पर यदि हम लोग बात करते हैं सिंपली, यहां पर हम लोग बात करते हैं सो बच्चों हम लोग देख सकते हैं, देखो अब यदि बात करते हैं कि Q1 और ये तुम्हारा Q2 है, तो सबसे पहले तो ये डिस्टेंस का बात करते हैं कि जो डिस्टेंस मतलब इसका डिस्प्लेसमेंट फैक्टर। सो ये 2 से 1 की ओर, यदि 2 से 1 की ओर बात करते हैं तो ये तुम्हारा देख रहे हो कि ये डिस्प्लेसमेंट फैक्टर जो तुम्हारा होगा ये आर, मतलब हम लोग कहाँ जा रहे हैं, 2 से 1 की ओर जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं, 2 से 1 की ओर। सो आर टू वन ये हमारा डिस्प्लेसमेंट फैक्टर हो रहा है। फिर बात करेंगे ये कि 3 जो ये Q3 जो चार्ज है Q1, तो ये हम लोग सबसे पहले डिस्प्लेसमेंट वेक्टर यहाँ पर निकाल रहे हैं जो होगा आर थ्री वन। ओके, अब बात करते हैं कि एन के कारण जो Q1 charge के कारण, तो Q1 charge के कारण हम लोग डिस्प्लेसमेंट वेक्टर निकाल रहे हैं जो होगा आर एन और ये 1, देख रहे हो। तो ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर तो हम लोगों का यहाँ पर हम लोग निकाल लिए हैं, ठीक है बच्चों, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट वेक्टर हम लोग निकाल लिए। अब बात आती है कि जैसे कि ये Q2 और ये Q1 है, तो ये जो Q1 में Q2 के कारण जो फोर्स होगा, जो रिपल्सिव फोर्स का बात कर रहे हैं यहाँ पर, कि दोनों क्या है, सेम नेचर का चार्ज है। तो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, देख सकते हो सिंपल कि ये जो फोर्स लग रहा है कि Q1 में Q2 के कारण, तो इस डायरेक्शन में लगेगी, आउटवर्ड होगा, क्यों क्या है, रिपल्सन हो रहा है। सो ये एफ वन टू देख सकते हो, एफ वन टू। सिमिलरली यदि हम लोग बात करेंगे कि ये 3 और इसमें Q1 में लग रहा है, तो ये भी क्या होगा, आउटवर्ड होगा, देख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, एफ हम लोगों का क्या हो जाएगा 1 और ये तुम्हारा 3। तो इस तरह से हम लोग अब एन के एन नंबर जो एन चार्ज है इसमें Q1 में लगने वाला जो ये भी आउटवर्ड होगा तुम्हारा, तो ये देख सकते हो कि एफ ये 1 और ये एन। तो देखो हम लोगों ने क्या किया कि अभी एक कोई Q1 जो चार्ज है तुम्हारा, इस पे हम लोग अभी जो है कि रिजल्टेंट फोर्स निकालेंगे और क्या डिफरेंस जो देख रहे हैं Q2, Q3 और Q1 के कारण जो लगेगा। तो देखो पहले तो हम लोगों ने कि वेक्टर सिंपल से वेक्टर रिप्रेजेंटेशन कर लिया बच्चों। अब यदि हम लोग आते हैं कूलम्ब्स लॉ पे, हम लोग कूलम्ब्स लॉ ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और कूलम्ब्स लॉ को समझ चुके हैं कि कोई भी आपस में दो चार्ज बॉडी है, पॉइंट चार्ज है, तो उसमें हम लोग का फोर्स जो होगा वो क्या होगा। तो देखो मैं बच्चों बता रहा हूँ कि फोर्स का यदि हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जैसे कि F one two, F one two का बात करते हैं, क्या है F one two. So F one two यदि हम लोग निकालते हैं तो देखना मैंने जो लास्ट लेक्चर में क्लियरली वेक्टर फॉर्म में समझा चुका हूँ, one by four pi epsilon naught, epsilon naught और ये तुम्हारा क्या है, तुम्हारा देख रहे हो दो चार्ज क्यू वन है और ये तुम्हारा क्यू टू है, है ना। और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या देख रहे हो बच्चों इसमें कि सिंपल क्या है, कौन सा लगा हुआ R two one, so R two one का होल स्क्वायर। और इसका डायरेक्शंस को कौन बता रहा है, डायरेक्शन, तो इसका जो यूनिट वेक्टर मैं बताया हूं, डायरेक्शंस कौन बताएगा इसका, आर टू वन जो यूनिट वेक्टर है, R two one unit vector. So similarly हम लोग इसके लिए भी निकाल सकते हैं, किसके लिए, एफ और थ्री के कारण जो है, so similarly one by four pi epsilon naught Q one, Q three, और इसके क्या है displacement vector R three one का होल स्क्वायर हो गया, और इसका जो यूनिट वेक्टर जो डायरेक्शंस को बताएगी इसके लिए ये हो गया, है ना। अब बात करेंगे कि नंबर ऑफ चार्जेस तुम्हारा है, तो एन नंबर जो लास्ट का बात करते हैं कि N number of charges, so F one, F one N, so one by four pi epsilon naught, simple Q one, Q one N हो गया, आर एन वन का whole square, R N one का तुम्हारा कैप, ठीक है। तो ये तो हम लोगों ने निकाल लिया है कि यदि तुम्हारा Q1 है, Q1 charge पे Q2 के कारण, Q3 के कारण और n नंबर n charges के कारण जो फोर्स लग रही है उसको मैंने बता दिया। अब हम लोग आते हैं कि भाई superposition principle. So superposition principle का जो स्टेटमेंट में देख सकते हो कि Superposition प्रिंसिपल में क्या कहा है कि जो F1 में जो फोर्स लगेगा Q2, Q3 और Q1 के कारण वह वेक्टर एडिशन होगा। वह क्या हो जाएगा, वेक्टर एडिशन। तो देख सकते हो वेक्टर एडिशन का मतलब हम लोग क्या समझ रहे हैं कि सिंपल यदि बात करेंगे क्या कि F, F1 हो, मतलब 1 का बात कर रहे हैं, 1 में, 1 में 2 के कारण, तो 2 के कारण क्या है हम लोग निकाले एफ वन टू, थ्री के कारण तो एफ वन थ्री है ना, plus dot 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 F one N के कारण हम लोग निकाल चुके हैं। सो अब क्या है, सो सिंपली हम लोग जितना है वैल्यू को पुट कर दो तो ये आंसर आ गया। So one by four pi epsilon naught, epsilon naught को तुम लोग कॉमन भी लिख सकते हो, तो कॉमन मैंने लिख दिया, ठीक है। सो क्या हो जाएगा Q one Q two R two one का whole square, R two one unit vector, okay, plus Q one Q three R three one का होल स्क्वायर और आर ये तुम्हारा थ्री वन, ठीक है। तो यहाँ पर फिर हम लोग लिख सकते हैं डॉट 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 एन के कारण, so plus Q one Q three R N one का होल स्क्वायर और ये आर वन का कैप, आर वन का कैप। तो देख सकते हो बच्चों कि यहाँ पर हम लोगों ने सिंपल सा क्या किया, Q1 जो चार्ज है, है ना, उस पर Q2, Q3, Q1 के कारण, मतलब नंबर ऑफ चार्जेस के कारण कोई एक चार्ज में क्या इफेक्ट हो रहा है और क्या रिजल्टेंट फोर्स आ रहा है, हम लोग आसानी से Superposition प्रिंसिपल से निकाल सकते हैं। अब सिमिलरली यदि तुमको निकालना रहेगा F2, तो F2 के कारण निकाल लोगे, तो सिमिलरली हम लोग निकाल सकते हैं। तो ये सुपरपोजिशन सिंपल सा जो है एक थ्योरम है जिसमें हम लोग आसानी से जितने सारे फोर्स नंबर ऑफ चार्जेस के कारण जो इंडिविजुअल फोर्स लगेगा उसको हम लोग निकाल सकते हैं। तो देख सकते हो ये सिंपल वे में मैंने आप लोगों को बता दिया कि ये सुपरपोजिशन थ्योरम क्या है, ठीक है। तो ये सुपरपोजिशन थ्योरम को अच्छे से समझो, नोट्स बनाओ और पहले लेक्चर्स जो है उसको वन बाय वन करके देखो बच्चों। मैं बता रहा हूँ कि थोड़ा मन से यदि पढ़ाई करते हो तो मैं इस चीज़ का तुम लोगों को गारंटी देता हूँ कि फिजिक्स हो या केमिस्ट्री हो, मैं जो भी सब्जेक्ट हो भी तुम लोग को पढ़ाने वाला हूँ वो वन बाय वन करके इतनी अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि तुम लोगों को अब लगेगा कि, कि नहीं हम लोग घर में बैठ करके इतना अच्छा पढ़ाई कर रहे हैं।
तो डियर स्टूडेंट, मैं तुम लोग से ये कहना चाहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब यदि कर लियो तो अच्छी बात है, यदि सब्सक्राइब कर लिए हो तो अपने दोस्त लोग को इनकरेज करो कि नहीं राहुल सर जो है कि अब एक बेटर एजुकेशन दे रहे हैं ऑनलाइन के थ्रू से, तो नंबर मैक्सिमम से मैक्सिमम तुम लोग जुड़ने का कोशिश करो और एक बेनिफिट हमसे लेने का कोशिश करो। ठीक है बच्चों, तो ये सुपरपोजिशन थ्योरम को तुम लोग कंप्लीट करो और अच्छे से इसको बना लो नोट्स। तो तब तक के लिए बाय, और फिर हम लोग नया टॉपिक शुरू करेंगे। सो डियर स्टूडेंट बाय।